हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel R K Munim chemistry classes पर। अल्कोहल की जो है प्रिपरेशन हमने पढ़ ली थी, आज हम पढ़ेंगे Chemical Reaction of alcohols. अब देखिए Chemical Reaction की अगर हम बात करें तो Chemical Reaction जो है अल्कोहल की दो तरह की है। फर्स्ट है reaction involving cleavage of oxygen hydrogen bond, मतलब वह रिएक्शन जिसमें ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का जो बॉन्ड है वो ब्रेक होता है। इसमें अगर हम बात करें सबसे फर्स्ट दे रखी है रिएक्शन विथ मेटल्स। मेटल के साथ अगर आप रिएक्शन कराएंगे तो वहां पर जो है अल्कोहल की एसिडिक नेचर को शो करेगा। एसिडिक नेचर का मतलब क्या है कि एसिड की प्रॉपर्टी क्या होती है कि जब वो मेटल के साथ रिएक्शन करता है तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट करता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे अल्कोहल की रिएक्शन जब आप सोडियम के साथ कराओगे तो सोडियम क्या करेगा कि ये जो एक्टिव हाइड्रोजन है इसको रिप्लेस कर देगा। रिप्लेस करने का मतलब क्या है कि सोडियम यहाँ आ जाएगा और हाइड्रोजन निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि C two H five O N है, ये आपके बन गया। अब यहाँ पर ये माइनस है और ये प्लस है और हाइड्रोजन जो है वो आपके निकल गया। तो देखिए यहाँ पर जब हाइड्रोजन था, हालांकि वो आपके कोवेलेंट बॉन्ड है, लेकिन जब वो निकल रहा है तो इलेक्ट्रॉन लेके निकल रहा है, तो यहाँ पर क्या बना रहा है, हाइड्रोजन गैस बना रहा है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये माइनस था, ये प्लस था, हालांकि कोवेलेंट कंपाउंड है, तो ये जो प्लस है ये इसके इलेक्ट्रॉन लेकर हाइड्रोजन गैस लिबरेट करता है। तो यहाँ पर क्या करा, सोडियम ने रिप्लेस कर दिया हाइड्रोजन को, तो ये आपके बन गया C two H five O N A plus hydrogen. तो इसको आप सोडियम इथॉक्साइड कह सकते हो। क्या कह सकते हो, सोडियम इथॉक्साइड। इसके बाद अगर हम बात करें order of acidic nature of alcohol, कि अल्कोहल जो है उसकी एसिडिक नेचर क्या होगी, तो देखिए एसिडिक नेचर जो है अल्कोहल की वो है आपके प्राइमरी, सेकेंडरी एंड टर्शरी। इसका रीजन क्या है कि जब आप देखेंगे एसिड वो होता है जो आसानी से H plus दे दे। आसानी से H plus कब देता है, जब बाकी पार्ट में इलेक्ट्रॉन की जो डेंसिटी है वो कम रहती है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि अगर वन डिग्री है तो ऑक्सीजन को बहुत ज़्यादा ग्रुप नहीं है इलेक्ट्रॉन देने वाले, लेकिन अगर आप सेकेंडरी टर्शरी करोगे तो वहां पर क्या है, जैसे जैसे अल्काइल ग्रुप बढ़ेंगे वो इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखेगा, इलेक्ट्रॉन देने की टेंडेंसी रखेगा तो ऑक्सीजन जो है हाइड्रोजन से जल्दी से इलेक्ट्रॉन नहीं लेगा। तो आपको ध्यान रखना है प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी ये एसिडिक जो नेचर है अल्कोहल की उसको बता रहा है, उसका ऑर्डर है एसिडिक नेचर को ऑफ अल्कोहल या एसिडिक स्ट्रेंथ ऑफ अल्कोहल को बता रहा है। नेक्स्ट है आपके एस्ट्रीफिकेशन, एस्ट्रीकरण आप जिसको कह सकते हो। देखिए एस्ट्रीफिकेशन, इसको आप ऐसे देखो दो तरह की रिएक्शन होती है, एक तो एस्ट्रीफिकेशन और एक हाइड्रोलाइसिस ऑफ एस्टर। दोनों क्या है, जस्ट रिवर्स है। रिवर्स कैसे है, एस्ट्रीफिकेशन में आप अल्कोहल की रिएक्शन करा रहे हो एसिड के साथ, एसिडिक मीडियम है, तो यहां पर क्या होगा, अल्कोहल और एसिड रिएक्शन करेगा और क्या बना लेगा, एस्टर। जब आप हाइड्रोलाइसिस ऑफ एस्टर करते हो तो एस्टर की रिएक्शन वाटर के साथ कराते हो और क्या बनता है, अल्कोहल और एसिड। तो ये दोनों रिएक्शन आप पढ़ते हो, hydrolysis of ester and esterification. तो एस्ट्रीफिकेशन में अल्कोहल की रिएक्शन हो रही है एसिड के साथ और क्या बन रहा है, एसिड और वाटर। अब यहाँ पर जो ध्यान रखने वाली बात यह है वो ये है कि ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है और यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। कई बार क्या होता है, हम सोचते हैं कि भाई एसिड है तो एसिड क्या करेगा, H plus देगा, लेकिन एस्ट्रीफिकेशन में H plus देने का काम कौन कर रहा है, अल्कोहल, और एसिड क्या कर रहा है, OH देने का काम कर रहा है। ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें ईथर फॉर्मेशन, तो देखिए ईथर फॉर्म, ईथर का फॉर्मूला क्या होता है, आर आर. अब आप सोच रहे होंगे कि ये ऐसा क्यों है कि OH निकल रहा है, तो यहाँ पर सिंपल सा तरीका ये है कि जो एसिड और एसिड डेरिवेटिव होते हैं उसको आप ऐसे शो कर सकते हो।
और यहाँ पर क्या होगा कि जो अल्कोहल है, अल्कोहल का जो ऑक्सीजन है उसके बाद लोन पेयर है तो ये अटैक करेगा इस पर और ये बाहर हो जाएगा। तो एसिड के केस में OH बाहर हो जाएगा। तो इस हिसाब से आपको ध्यान रखना है कि जब एसिड की रिएक्शन अल्कोहल के साथ कराते हैं तो एसिड क्या कर रहा है, OH दे रहा है और अल्कोहल क्या कर रहा है, H दे रहा है। ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद है ester formation, ester formation sorry ether formation. Ether का फॉर्मूला होता है आर ओ आर। ईथर का फॉर्मूला क्या होता है, आर ओ आर। तो देखिए ईथर कैसे आप बना रहे हो अल्कोहल से। सबसे पहले आपने रिएक्शन कराई इथेनॉल की C two H five O H की एन ए के साथ, तो ये क्या बन गया, C two H five O N A बन गया और हाइड्रोजन गैस लिबरेट हो गई। ये रिएक्शन वही है जो अभी हमने स्टार्टिंग में पढ़ी थी। अब यहाँ पर क्या है, ये सोडियम इथॉक्साइड है, तो ये आपके दो तरीके से काम कर सकता है, या तो बेस की तरह काम कर सकता है या न्यूक्लियोफाइल की तरह काम कर सकता है। अगर एसिडिक हाइड्रोजन अवेलेबल है तो बेस की तरह काम करेगा, और अगर एसिडिक हाइड्रोजन अवेलेबल नहीं है तो क्या इसकी तरह काम करेगा, न्यूक्लियोफाइल की तरह काम करेगा। तो ये जो C two H five O N है, यहाँ पर ये जो नेगेटिव है ये अटैक करेगा किस पर, सी एच थ्री आई पर। तो ये जब माइनस अटैक करेगा सी एच थ्री पर तो ये आई बाहर हो जाएगा, ठीक है, आई बाहर हो जाएगा तो क्या बन गया, C two H five O C H three, ये आपके क्या आएगा, ओ आएगा बीच में, C two H five O C H three बन जाएगा, जो कि एक तरह से क्या है, ईथर का फॉर्मूला है, और साथ में क्या निकल जाएगा, N A I minus N A I निकल जाएगा। तो यहाँ पर ये बन गया C two H five O N A, इसको एल्कोक्सी एल्केन बोलते हैं। ईथर का अगर हम नाम की बात करें तो क्या कहते हैं, एल्कोक्सी एल्केन, तो इसको आप मिथॉक्सी इथेन कह सकते हो। आगे अगर हम बात करें reaction with acid chloride and acid anhydride, तो एसिड क्लोराइड और एसिड एनहाइड्राइड के साथ जब आप रिएक्शन करोगे तो ये जो मैंने आपको बताया लगभग इसी तरीके से रिएक्शन होगी। जो एसिड डेरिवेटिव है वहां पर जब आप अल्कोहल की रिएक्शन कराओगे तो अल्कोहल का जो O है जिसके बाद लोन पेयर है वो अटैक करेगा कार्बन पे और Z निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप देखेंगे आर ओ एच की रिएक्शन आप करा रहे हो C H three C O C L के साथ, तो क्या बन रहा है, C H three C O O R बन रहा है और साथ में क्या बन रहा है, एच सी एल। और यहाँ पर जब आप एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करा रहे हो तो R O H plus C H three C O का होल ट्वाइस और ऑक्सीजन, ये आपके एनहाइड्राइड का फॉर्मूला है। जब आप इसकी रिएक्शन कराओगे तो क्या बनेगा, C H three C O O R plus C H three C O H. तो कहने का मतलब है कि यहाँ पर भी एस्टर बन रहा है और यहाँ पर भी एस्टर बन रहा है, तो एस्टर तो सेम हो गया क्योंकि ये अटैक कर रहा है। अब जो साइड प्रोडक्ट है वो डिपेंड करेगा कि जेड क्या है। तो यहाँ पर जेड क्या था, सी एल, तो सी एल किसके साथ जुड़ गया, एच के साथ, तो एच सी एल हो गया। और यहाँ पर आप देखेंगे तो C H three C O जो है साइड में जो जेड है उसका काम कर रहा है, तो ये एच जुड़ जाएगा, तो ये हो जाएगा C H three C O H. क्या हो जाएगा, C H three C O O H. तो यहाँ पर एसिड डेरिवेटिव के साथ जब आप रिएक्शन कराओगे तो भी अल्कोहल बनेगा और एसिड के साथ जब रिएक्शन कराओगे तो भी अल्कोहल बनेगा, बस साइड प्रोडक्ट वेरी कर रहा है। क्या कर रहा है, साइड प्रोडक्ट वेरी कर रहा है। यहाँ भी एस्टर बना, यहाँ भी एस्टर बना और यहाँ भी एस्टर बना। यहाँ साइड प्रोडक्ट वाटर था, यहाँ एच सी एल है और यहाँ पर एसिड है। आगे अगर हम बात करें reaction involving cleavage of carbon oxygen bond, अभी तक तो हमने कौन सी रिएक्शन पढ़ी जिसमें ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। अब हम कौन सी रिएक्शन पढ़ेंगे जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन के बीच का बॉन्ड ब्रेक हो रहा है। सबसे पहली रिएक्शन देखिए, रिएक्शन विद हाइड्रोजन हैलाइड। अगर आप अल्कोहल की रिएक्शन हाइड्रोजन हैलाइड के साथ करते हो तो देखिए होगा क्या, ये H प्लस अटैक करेगा ऑक्सीजन पे और ऑक्सीजन पे अटैक करेगा तो O H two plus हो जाएगा, और ये जब निकलेगा तो R प्लस बना लेगा, और वो आर प्लस किसके साथ जुड़ जाएगा, X के साथ, तो फाइनली क्या बन जाएगा आर एक्स, साथ में क्या निकल गया वाटर। तो यहाँ पर अगर आप बात करोगे रिएक्टिविटी ऑर्डर की, तो रिएक्टिविटी ऑर्डर कौन सा होगा भाई, जो H प्लस आसानी से देगा वो जल्दी अटैक करेगा, तो H प्लस आसानी से कौन देगा, जो ज्यादा एसिडिक होगा। ज्यादा एसिडिक कौन सा होता है, HI। तो यहाँ पर आप देखेंगे reactivity order of H X क्या है, HI ज्यादा है, फिर HBr, फिर HCl। क्यों? क्योंकि ये ज्यादा एसिडिक है, HI जो है वो ज्यादा एसिडिक है compare to H B R compare to HCl। इसके बाद अगर हम बात करें रिएक्टिविटी ऑर्डर ऑफ अल्कोहल, किसकी बात करें, रिएक्टिविटी ऑर्डर ऑफ अल्कोहल, तो अल्कोहल की, अब देखिए इन रिएक्शन के लिए अल्कोहल की रिएक्टिविटी ऑर्डर अलग होगा और इन रिएक्शन के लिए अल्कोहल की रिएक्टिविटी ऑर्डर अलग होगा। यहाँ पर अल्कोहल की जो रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो उसकी एसिडिक नेचर पर डिपेंड कर रहा है, जो कि हमने देखा one degree two degree three degree है। यहाँ पर जो रिएक्टिविटी ऑर्डर है वो डिपेंड करेगा कि कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी क्या है। तो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी के हिसाब से जो ऑर्डर आएगा वो आएगा three degree two degree one degree. भाई आपको पता है कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी क्या होती है, थ्री डिग्री ज्यादा होता है, फिर टू डिग्री, फिर वन डिग्री। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि three degree two degree one degree order आएगा रिएक्टिविटी ऑर्डर का। क्यों? क्योंकि जब आप कार्बोकैटायन बनाओगे तो जो कार्बोकैटायन की स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी का ऑर्डर है वही रिएक्टिविटी का ऑर्डर होगा। आगे अगर हम बात करें reaction with phosphorus halide, phosphorus halide के साथ अगर हम रिएक्शन की बात करें, हालांकि ये रिएक्शन दो तीन बार आ चुकी है, फिर भी फटाफट से देख लेते हैं। अल्कोहल की रिएक्शन आपने कराई PCl3 के साथ, तो जो Cl है वो क्या करेगा, OH को रिप्लेस कर देगा, तो ये हो जाएगा थ्री आर सी एल। अब जो तीन OH हैं वो किसके साथ चलेगा, फॉस्फोरस के साथ, तो ये क्या हो जाएगा एच थ्री पी ओ थ्री, क्या हो जाएगा H three P O three. उसके बाद दे रखा R O H plus P C L five, तो देखिए मेन प्रोडक्ट तो यही है, आर सी एल ही बनेगा, लेकिन साइड प्रोडक्ट वेरी कर जाएगा। कैसे कि इसका जो ऑक्सीजन है वो इसके साथ चले जाएगा तो ये हो जाएगा P O C L three, और एक सी एल जो है इसके एच के साथ चल जाएगा तो ये हो जाएगा एच सी एल। तो ऊपर और नीचे वाली रिएक्शन जो है उसमें आपके मेन प्रोडक्ट तो सेम है, ऊपर वाले और नीचे वाली रिएक्शन में जो है मेन प्रोडक्ट सेम है, लेकिन जो साइड प्रोडक्ट है वो वेरी कर रहा है। ऊपर वाले में H three P O three है और नीचे वाले में P O C L three plus H C L है। इसके बाद अगर हम बात करें reaction with thionyl chloride, thionyl chloride के साथ अगर हम रिएक्शन की बात करते हैं तो देखिए R O H plus S O C L two, तो यहाँ पर जब आप रिएक्शन कराओगे तो ये क्या देख रहा है R O S O C L, तो ये क्या बना रहा है, अब देखिए एच सी एल तो निकल गया पहले ही, माइनस एच सी एल हो जाएगा, और ये क्या हो गया R O S O C L, और R O S O C L जो है फाइनली क्या बनाएगा R C L plus S O two. तो ये आपके डार्जन प्रोसेस कहलाता है, मैंने आपको बताया था। और मैंने आपको बताया है कि यहाँ पर आपको ध्यान ये रखना है कि अगर आप एस एन आई मैकेनिज्म करा रहे हो तो वो पिरिडीन की एब्सेंस में होगा, और अगर आप पिरिडीन ले रहे हो तो वहां पर एस एन आई मैकेनिज्म नहीं होगा, वहां पर एस एन टू मैकेनिज्म होगा, ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है डिहाइड्रेशन। डिहाइड्रेशन की अगर हम बात करें तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है डिहाइड्रेशन, जैसे आपने सुना होगा कि गर्मी में डिहाइड्रेशन हो जाता है। डिहाइड्रेशन का सिंपल मीनिंग है पानी की कमी होना। तो डिहाइड्रेशन का अगर केमिकल अगर हम बात करें तो पानी की कमी होने का मतलब क्या है कि वाटर निकल रहा है। तो डिहाइड्रेशन का मतलब क्या है, वाटर निकल रहा है, कैसे निकलेगा, या तो आप एच टू एस ओ ले रहे हो या फिर आप A L two O three ले रहे हो, जिसको हम क्या कह रहे हैं डिहाइड्रेटिंग एजेंट कहते हैं। क्या कहते हैं, डिहाइड्रेटिंग एजेंट।
थर्मल कंडीशन में आप हीट कर रहे हो तो जब आप वाटर निकालोगे तो क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा। तो ये हो गया R C H double bond C H two, alkene बन गया, साथ में क्या निकल गया, वाटर। तो ये आपके जो है रिएक्शन है। इसके बाद देखिए हैलोफॉर्म रिएक्शन। अब देखिए हैलोफॉर्म रिएक्शन मैंने आपको पूरी की पूरी डिटेल में बता रखी है कि हैलोफॉर्म रिएक्शन क्या होती है और कौन से कंपाउंड हैलोफॉर्म रिएक्शन देते हैं। अगर हम बात करें तो हैलोफॉर्म रिएक्शन देने के लिए कंडीशन क्या है कि अगर अल्कोहल के हम रेस्पेक्ट में बात करें तो ये ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। अगर आप रिएक्शन करा रहे हो तो ये ग्रुप प्रेजेंट होना चाहिए। आप कह सकते हो कि टू अल्कोहल जो होते हैं वो आपके रिएक्शन दे रहे कौन सी, हैलोफॉर्म। और अगर हम वन अल्कोहल की बात करें तो केवल इथेनॉल जो है वो ये वाली रिएक्शन देता है, बाकी जितने भी हैं वो आपके हैलोफॉर्म रिएक्शन केवल टू अल्कोहल देता है, बाकी अल्कोहल जो है ये रिएक्शन नहीं देते हैं। आगे दे रखा है distinction between primary, secondary and tertiary alcohol. तो देखिए कुछ रिएक्शंस ऐसी होती है जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो अल्कोहल है वो वन डिग्री है, टू डिग्री है या थ्री डिग्री है। अब देखते हैं कैसे। यहाँ पर फर्स्ट रिएक्शन की अगर हम बात करें तो दे रखा ऑक्सीडेशन टेस्ट, मतलब ऑक्सीकरण की बात कर रहा है। ऑक्सीकरण आप सब जानते हैं, ऑक्सीकरण का मतलब क्या होता है, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीकरण। देखिए हाइड्रोजन का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है, ऑक्सीजन का जुड़ना ऑक्सीकरण कहलाता है और इलेक्ट्रॉन का निकलना ऑक्सीकरण कहलाता है। तो यहाँ पर अगर हम ऑक्सीडेशन करते हैं अल्कोहल का, प्राइमरी अल्कोहल को, तो सबसे पहली बात तो ये कि जो ईज ऑफ ऑक्सीडेशन है, मतलब आसानी से जो ऑक्सीडेशन होता है प्राइमरी का आसानी से हो जाता है, उसके बाद सेकेंडरी का और उसके बाद टर्शरी का जो ऑक्सीडेशन है वो इतनी आसानी से नहीं होता। तो जब आप वन डिग्री अल्कोहल का, प्राइमरी अल्कोहल का जब आप ऑक्सीडेशन कराते हैं तो एल्डिहाइड बनता है और एल्डिहाइड का जब आप ऑक्सीडेशन कराएंगे तो एसिड बनेगा। यहाँ पर इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो कार्बन की संख्या है वो चेंज नहीं हो रही है, सेम जितनी कार्बन की संख्या अल्कोहल में उतनी ही एल्डिहाइड में और उतनी ही कीटोन में, सॉरी उतनी ही एसिड में। इसके बाद अगर हम बात करें सेकेंडरी अल्कोहल का, तो सेकेंडरी अल्कोहल का ऑक्सीडेशन जो है प्राइमरी की तुलना में थोड़ा मुश्किल से होता है। सेकेंडरी अल्कोहल का जब आप ऑक्सीडेशन करेंगे तो कीटोन बनेगा। अल्कोहल और कीटोन में कार्बन की संख्या सेम होगी, लेकिन जब आप फर्दर कीटोन का ऑक्सीडेशन करेंगे और एसिड बनेगा तो एसिड में कार्बन की संख्या जो है कीटोन से कम होगी। उसका कारण यह है कि जब आप कार्बोनिल का, जब कीटोन ये है आपके, और जब आप एसिड बनाओगे तो नो डाउट ये जो कार्बन कार्बन का बॉन्ड है ये ब्रेक होगा, तो इसलिए कार्बन की संख्या क्या हो जाती है, कम हो जाती है, और इसलिए ऑक्सीडेशन इतनी आसानी से भी नहीं होता। थर्ड अगर हम बात करें टर्शरी अल्कोहल, इसका ऑक्सीडेशन सबसे मुश्किल से होता है। ऑक्सीडेशन आप कराओगे तो सबसे पहले बनेगा कीटोन। अब कीटोन ही जो बन रहा है तो वहां पर भी कार्बन की जो संख्या है वो आपके कम है, किससे, अल्कोहल से। यहाँ पर क्या था, सेकेंडरी अल्कोहल और कीटोन की कार्बन की संख्या सेम थी, लेकिन कीटोन की और एसिड की सेम नहीं थी, एसिड में कार्बन की संख्या कम थी। लेकिन जब आप टर्शरी अल्कोहल की बात करोगे तो टर्शरी अल्कोहल से जो कीटोन बन रहा है इन दोनों में भी कार्बन की संख्या सेम नहीं होगी। क्यों? क्योंकि कीटोन में कार्बन की संख्या क्या होगी, टर्शरी अल्कोहल से कम होगी। उसके बाद जब आप कीटोन से फर्दर एसिड बनाओगे तो कार्बन की संख्या और कम हो जाएगी। तो आपने क्या देखा, वन डिग्री अल्कोहल से जब एल्डिहाइड बन रहा है और एल्डिहाइड से जब एसिड बन रहा है, तीनों में कार्बन की संख्या सेम चल रही है। लेकिन जब आप बात करोगे टू डिग्री अल्कोहल की, तो टू डिग्री अल्कोहल से जो कीटोन बन रहा है उसमें कार्बन की संख्या सेम है, लेकिन कीटोन से जो एसिड बना उसमें कार्बन की संख्या सेम नहीं है। और टर्शरी अल्कोहल में जब आप स्टार्टिंग में ऑक्सीडेशन करोगे तो टर्शरी अल्कोहल से कीटोन बनेगा, जिसमें कार्बन की संख्या सेम नहीं होगी। और कीटोन से जब आप एसिड बनाओगे तो भी कार्बन की संख्या सेम नहीं होगी। और यहाँ पर टर्शियरी अल्कोहल का जो ऑक्सीडेशन है बहुत मुश्किल से होता है, स्ट्रॉन्ग रिएजेंट आपको लेने पड़ते हैं। तो यहाँ पर डिपेंड करेगा रिएक्शन कहाँ रुकेगी, वो डिपेंड करता है कि आपने ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या लिया है। अब देखिए यहाँ पर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ये रिएक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट, डी डीहाइड्रोजनेशन रिएक्शन। तो देखिए डीहाइड्रोजनेशन का मतलब क्या, हाइड्रोजन का निकलना, डीहाइड्रेशन का मतलब जल का निकलना, डीहाइड्रोजनेशन का मतलब हाइड्रोजन का निकलना। तो हाइड्रोजन का निकलना भी एक तरह से ऑक्सीडेशन ही होता है। तो यहाँ पर डीहाइड्रोजनेशन टेस्ट में आपके कॉपर दे रखा है और 400 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर दे रखा है। तो ये इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। तो वन डिग्री अल्कोहल का जब आप डीहाइड्रोजनेशन कराएंगे तो एल्डिहाइड बनेगा, टू डिग्री अल्कोहल का जब आप डिहाइड्रेशन कराएंगे तो कीटोन बनेगा, और जब आप थ्री डिग्री अल्कोहल का डिहाइड्रोजनेशन कराएंगे तो एल्किन बनेगा। ये आपको ध्यान रखना है। तो ये डिफरेंशिएट कर रहा है कि भाई वन डिग्री अल्कोहल है, टू डिग्री अल्कोहल है या थ्री डिग्री अल्कोहल है। कैसे कर रहा है कि जो प्रोडक्ट बन रहा है वो डिफरेंट बन रहा है। वन डिग्री अल्कोहल से क्या बन रहा है एल्डिहाइड, टू डिग्री अल्कोहल से क्या बन रहा है कीटोन, और थ्री डिग्री अल्कोहल से क्या बन रहा है एल्किन। तो ये अगर आपको प्रोडक्ट पता है तो आप बता सकते हो कि अल्कोहल कौन से डिग्री का है। आगे अगर हम बात करें विक्टर मेयर टेस्ट। अब देखिए विक्टर मेयर टेस्ट क्या होता है कि आप अल्कोहल जो आपने स्टार्टिंग में ले रखा है उसको डिफरेंट सीक्वेंस में डिफरेंट रिएजेंट से रिएक्शन करवाते हैं और लास्ट में जो कलर आता है उससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो आपने स्टार्टिंग में अल्कोहल लिया था वो कौन सा था। तो देखिए यहाँ पर विक्टर मेयर टेस्ट की बात करें तो सबसे पहले जब आप जिस रिएजेंट से रिएक्शन करा रहे हैं वो है रेड फॉस्फोरस और आयोडीन। तो आपने क्या करा, स्टार्टिंग में अल्कोहल लिया, सबसे पहले रिएक्शन कराई रेड फॉस्फोरस और आयोडीन के साथ। उसके बाद सेकंड स्टेप में आपने रिएक्शन किसके साथ कराई, ए जी एन ओ टू के साथ। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपने रिएक्शन किसके साथ कराई, एच एन ओ टू के साथ। और लास्ट में आपने जो रिएक्शन कराई वो किसके साथ कराई, एन ए ओ एच के साथ। तो जब ये पूरे सीक्वेंस में आप रिएक्शन कंप्लीट करते हैं, चार स्टेप में रिएक्शन हो रही है, तो जब पूरे सीक्वेंस में आप रिएक्शन कंप्लीट करते हैं तो आप देखेंगे कि वन डिग्री जो अल्कोहल है वो रेड कलर देगा, टू डिग्री जो अल्कोहल है वो ब्लू कलर देगा और थ्री डिग्री जो अल्कोहल है वो कलरलेस रहेगा। तो यहाँ पर ये तीन डिग्री जो अल्कोहल है वो अलग अलग कलर देते हैं, जिससे आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि जो आपने स्टार्टिंग में अल्कोहल लिया था वो कौन से डिग्री का था। वन डिग्री अल्कोहल होगा तो रेड कलर देगा, टू डिग्री अल्कोहल होगा तो ब्लू कलर देगा और थ्री डिग्री अल्कोहल होगा तो क्या होगा, कलरलेस होगा। इसके बाद लास्ट दे रखा ल्यूकास टेस्ट। अब देखिए ल्यूकास टेस्ट मैं आपको दो तीन बार बता चुका हूँ, तो वहां से आपने देख लिया होगा और आपको आता होगा, तो यहाँ पर मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ। तो यहाँ पर जो है Chemical Reaction जो है अल्कोहल की वो कंप्लीट हो गई है, तो अल्कोहल आपका पूरा हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में हम शुरू करेंगे फिनॉल। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।